अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपको बहुत बेहतरीन टिप बताने जा रहा हूँ, जो कि हम प्लेट डालते हैं उसकी जो फिटिंग आती है, ये क्यों डालते हैं और किस लिए डालते हैं, आज मैं आपको ये बताऊंगा। तो इसको सीखने के लिए दोस्तों वीडियो को आप एंड तक देखें, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होगी, छोटी वीडियो होगी, सिर्फ मुझे आपको समझाना है। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। और दोस्तों अगर आपको मेरे पैटर्न चाहिए तो पैटर्न जो स्क्रीन पर नंबर चल रहा है, आप इस पर मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों अब करते हैं हम वीडियो को शुरू। तो ये देखिए दोस्तों, ये मैंने निशान इसलिए लगा रखे हैं ताकि वीडियो की लेंथ ज़्यादा लंबी ना हो, क्योंकि जो चीज़ मैंने आपको समझानी है वो मुझे आपको बताना है कि ये किस लिए हम लगाते हैं और किस लिए हमें प्लेट डालना चाहिए और क्यों डालना चाहिए, उसको डालने से क्या-क्या फ़ायदे होंगे। देखिए जैसे कि हमने ये एक साइज़ ये लगाया है, देखिए जैसे कि ये इसकी चेस्ट जो तैयार रखी है हमने अठारह, मतलब छत्तीस इंच तैयार, कमर इसकी रखी है हमने तीस इंच तैयार और हिप रखी है इसकी हमने उनतालीस इंच तैयार। अब ये इस तरीके से जब हम कटिंग करते हैं तो हमारी ये जो गैपिंग होती है ना, ये चीज़ और ये चीज़ हिप की और चेस्ट की, ये बहुत ज़्यादा हो जाती है। ऐसे में हमें करना क्या चाहिए, ऐसे में जब इस तरीके की जो फिटिंग आती है जिन सूटों के अंदर, जैसे कि आपकी हिप इतनी हैवी है और चेस्ट भी हैवी है और कमर कम है, तो आपको क्या करना चाहिए, आपको करना चाहिए उस पर प्लेट डालना चाहिए। यहाँ पे जब प्लेट डालेंगे तो देखिए उसका फ़ायदा क्या होता है। देखिए अब जो हमने ये चीज़ इस तरीके से निशान लगाया है, तो यहाँ पे देखिए निशान आप एक इंच ये कपड़ा हमारा बच रहा है यहाँ पे, ठीक है। और यही चीज़ आप यहाँ पे देखेंगे तो ये आपका सवा तीन इंच है, ये एक इंच है और ये सवा तीन इंच, ठीक है। तो अब ये सवा तीन इंच है और ये ऊपर की साइड आप चले जाएंगे तो ये आपका आ रहा है पौने दो इंच। तो देखिए इसमें एक इंच, सवा तीन इंच और पौने दो इंच। अब इसमें ये सवा तीन इंच और एक इंच में फ़र्क हो गया आपका सवा दो इंच का। जब ये सवा दो इंच का फ़र्क हो जाएगा तो आप जब ये सिलाई लगा लेंगे आप ना, सिलाई लगाने के बाद में जब हम लोग प्रेस लगाते हैं तो इस जगह पे देखो, इधर दिखाई, इस जगह पे हल्की सी झोल आती है, ये जगह यहाँ पे झोल आती है क्योंकि प्रेस ढंग से बैठती नहीं, या तो मार्जिन आप काट दें बिल्कुल, ठीक है। तो अब देखिए जो हम ये वाली सेंटर वाली ये जो प्लेट डालते हैं यहाँ से, इससे फ़ायदा क्या होता है। देखिए सबसे पहली चीज़ तो ये होती है कि हमें इसकी डॉट लेंथ, डॉट लेंथ किसको कहते हैं वो मैंने आपको पहले भी समझा रखा है, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जैसे डॉट लेंथ ये होती है, हमने यहाँ से इसको नाप लेंगे, जो हमारी चेस्ट का पॉइंट होता है उसको बोलते हैं डॉट लेंथ, ठीक है। एक तो डॉट लेंथ वो हो गई, उसके बिल्कुल दो सूत नीचे करके आपको प्लेट का निशान लगाना है। जैसे कि हमारे इसमें डॉट लेंथ आएगी आपकी यहाँ पे बैठेगी साढ़े दस इंच, साढ़े दस या दस इंच पे आएगी। अगर साढ़े दस इंच आपकी है तो आपको आधा इंच इधर मार्जिन यहाँ पे लेना है और फिर आपको लगाना है यहाँ पे निशान ग्यारह इंच का। जैसे कि अब ये दस इंच पे हम तैयार लगाएंगे तो हमें यहाँ पे लगाना है आधा इंच इधर मार्जिन हो जाएगा, तो ये हमें लगाना है साढ़े दस इंच पे। साढ़े दस इंच की तो ये प्लेट हमारी यहाँ पे आ गई, जो हमारा ये पॉइंट है। अब ये देखिए इसकी लंबाई कितनी रखना चाहिए। अब इसकी लंबाई को देखिए, जैसे कि अब होता है, जैसे कि हमारी कमर है ये वाली, अब ये कमर से हमने यहाँ पे ऊपर जो छोड़ा है यहाँ पे ये आया है, ये आ रही है हमारी चार इंच, तो आप एक चीज़ करिए, जितनी आपकी कमर से ऊपर ये जा रही है, जैसे चार इंच है तो चार दूना आठ इंच, जितना कमर है कमर को बिल्कुल बीच सेंटर से आप ले लेंगे और इसको निशान लगा देंगे। उसकी वजह ये, जब ये वाली आप प्लेट डालेंगे यहाँ से तो ये पूरी यहाँ से बिल्कुल बारीक सी जाएगी और यहाँ पे जैसे आपका आके और इसको भी बारीक जाएगी, ठीक है। अब इसमें क्या करना है, आपको प्लेट यहाँ पे डालनी है डेढ़ इंच की। अब ये देखिए डेढ़ इंच की जब हम प्लेट डालेंगे तो यहाँ से देखिए डेढ़ इंच हम यहाँ पे ले लेते हैं, क्योंकि एक साइड से डेढ़ इंच पड़ेगी और दूसरे साइड से भी। तो देखिए डेढ़ इंच जब हम इसको ये लेंगे ऐसे करके, तो हमारी सिलाई जो ये घूम के आ रही थी इस तरीके से, अब यही सिलाई हमारी आ जाएगी इस तरीके से यहाँ पे, जो हमारी प्रेस लगाने के लिए भी बहुत ही आसान और एकदम फिनिशिंग के साथ में ये हो जाएगी। देखिए इतना इसके अंदर गैप हो जाता है इस तरीके से, जो ये चीज़ आ रही है, ठीक है। अब ये चीज़ तो यहाँ पे ये हो गई। अब आ जाते हैं हम, देखिए ये जैसे ये वाली प्लेट हो गई, तो इसकी जो हम यहाँ से दूरी जो रखेंगे, जैसे जो ये साइज है इसके अंदर हम यहाँ पर रखेंगे सवा तीन इंच, मतलब साढ़े छः इंच हमारा पॉइंट जो होता है। आप जब नाप लेंगे तो ये पॉइंट का पता चल जाता है कि हमारे चेस्ट के पॉइंट कहाँ हैं, तो इससे हमें सेंटर निकालना पड़ता है। तो वो आप देख लें, वो अपने साइज़ के हिसाब से आप लगा सकते हैं। उसमें ऐसा ये नहीं है कि आपको इतने पे ही लगाना है, वो आप नाप लेते समय ध्यान रख लेंगे। अब ये देखिए सवा तीन इंच इस तरीके से लेके, अब ये हम एक सेंटर से इस तरीके से इसका निशान लगाएंगे। अब ये लगाने के बाद में देखिए पौना इंच हम इधर से और पौना इंच इधर से, तो ये डेढ़ इंच हो जाएगा। इसको देखिए इस तरीके से ये हमारी आधी प्लेट यहाँ पे आ जाएगी इस तरीके से देखिए, और ये वाला निशान इसको इस तरीके से लगाएंगे। ये देखिए ये हमारी डेढ़ इंच यहाँ पे चली जाएगी। तो ये कवर जो हमने यहाँ पे जो ये करा है, ये हमारी यहाँ पे कवरिंग हो जाएगी पूरी। तो ये हमारी सिलाई जो है स्ट्रेट आ जाएगी, यहाँ पे झोल भी नहीं पड़ेगी और जब प्रेस लगाएंगे ना तो बहुत आसानी से हो जाएगी। अब ये देखिए जैसे कि हम सूट पहनते हैं यहाँ पे, और पहनने के बाद में आपने अक्सर देखा होगा जितने भी लोग हैं ज़्यादातर ये चीज़ आती है कि यहाँ पे जब हम सूट पहनते हैं तो इस जगह पे ये कपड़ा थोड़ा सा इकट्ठा हो जाता है, यह यहाँ से हल्का सा ढीला होगा और यहाँ से इकट्ठा हो जाएगा, इस तरीके से ये बट पड़ जाती है। तो यहाँ पे एक प्लेट डालना चाहिए, ठीक है। तो उस प्लेट को किस तरीके से और कहाँ पे डालते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए जैसे कि हमने ये इसकी आर्म होल लेंथ की ये जो लिए, इसकी हमने इस तरीके से गुलाई कर ली, ठीक है। अब ये गुलाई हो गई हमारी। अब हमें ये वाली जो प्लेट डालनी है तो इसको किस तरीके से डालनी है, देखिए ये जो हमारा ये सेंटर हो गया, इस जो प्लेट का सेंटर है ये वाला, और जो ये हमने ये जो इसका सेंटर जो है यहाँ पे इस तरीके से इसको देखिए आप यहाँ से इसको ऐसे करके मिला देंगे पॉइंट से।
दोनों के पॉइंट, ये देखिए इस तरीके से। तो जब हमारी ये वाली प्लेट जो आती है, जैसे प्रिंसेस कट हम बनाते हैं तो ये इस तरीके से आ जाती है पूरी। तो हमें ये वाली जो आर्मोल की प्लेट होती है वो इस जगह पे डालना होती है। अब इसके अंदर डालने का ये है कि ये दोनों प्लेटों का गैप कितना रखना चाहिए। ये वाली जो इसका पॉइंट है, इसका पॉइंट और इसका पॉइंट में कितना गैप होना चाहिए, तो इसमें कम से कम आपका पौने दो या दो या सवा दो इंच, इससे ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए। तो देखिए इस साइज़ के अंदर मैं दो इंच का ये गैप आएगा इस तरीके से। तो ये वाली प्लेट यहाँ से लेके यहाँ तक पड़ जाएगी और ये दो इंच का गैप होने के बाद में ये वाली प्लेट आपकी यहाँ पे पड़ जाएगी। इस तरीके से आप अगर अपनी कटिंग करके और ये जो साइज़ मैंने बताया है अगर इस तरीके से कम्बड़ होता है तो आप उसको इस तरीके से अगर बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन फिटिंग आएगी। और दोस्तों आप एक बार इसको इस्तेमाल करके देखें, आपको फ़र्क खुद पता चल जाएगा कि हाँ बे, बेहतर इसमें ही बनाने में ये है कि हम जब बना रहे हैं ये, जैसे हमने सिंपल एक बना दिया यहाँ पे, तो ये प्लेट जो यहाँ पे झोल पड़ने लगती है, ये चीज़ भी आपकी आर्मोल की बिल्कुल एकदम क्लियर हो जाएगी, बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बैठ जाएगा, कहीं पे भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो इस तरीके को आप एक बार इस्तेमाल करके देखेंगे तो हकीकत में आपको बहुत अच्छा लगेगा कि हाँ बहुत बेहतरीन फिटिंग आई है। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।